Hello guys, welcome back to my another vlog. तो गाइज आज हम आए हैं दिल्ली के हुमायूं tomb, जो कि दिल्ली के निज़ामुद्दीन एरिया में पड़ता है। तो गाइज अभी हम आ चुके हैं इसके एंट्री गेट पर। तो गाइज यदि आप भी यहाँ पर आना चाहते हैं तो इसके लिए जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन लगता है वो JLN stadium लगता है। तो गाइज यदि बात करूँ मैं इसके एंट्री टिकट की, तो यहाँ पर हम इंडियंस के लिए 40 रुपीज़ की टिकट है और फॉरेनर्स के लिए जो कि 550 रुपये की टिकट है। तो गाइज़ यदि आप यहाँ पर ऑनलाइन टिकट लेना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक बार कोड मिलेगा जिसे आप स्कैन करके ईजिली टिकट ले सकते हैं। और यदि आप ऑफलाइन टिकट लेना चाहते हैं तो सामने काउंटर पर जाकर आप ईजिली टिकट लेके एंट्री कर सकते हैं। तो गाइज़ यह हर रोज़ आम पब्लिक के लिए सुबह 9 बजे से लेकर 6 बजे तक ओपन हो जाता है। फ्रेंड्स अभी हम इसके अंदर में एंट्री ले चुके हैं और हम आपको ये सामने जो बोर्ड दिख रहा है इस पर किले की यहाँ पर पूरी मैपिंग के साथ में इसकी पूरी डिटेल यहाँ पर पढ़ने को मिल जाती है। तो चलिए गाइज अब हम अंदर चलते हैं और इसे एक्सप्लोर करते हैं। फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं ईसा खान के मकबरे के जो एंट्रेंस गेट है, आप देख सकते हैं ईसा खान के मकबरे का एंट्रेंस गेट है। और आप ये देख रहे हैं यहाँ पे शिलान्यास में पूरी तरह से दिखाया गया है कि ईसा खान का जो मकबरा है वो 1547 में इसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर लिया गया था। फाइनली इसकी बिल्डिंग को जो है कंप्लीट कर लिया गया था। ईसा खान के बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल के साथ में आपको मिल जाता है। यदि आप इंग्लिश में वही चीज़ को देखना चाहते हैं तो वो सामने आप देख सकते हैं वहाँ पे। तो फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं ईसा खान के मकबरे के ठीक सामने और अभी हम आगे चल के आपको इसको दिखाते हैं। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि ईसा खान का यह मकबरा हुमायूं के मकबरे परिसर में उनके जीवन काल में बनाया गया था और उसके बाद उनके पूरे परिवार के यह काम आया। और ईसा खान के मकबरे के अंदर आने पर उनकी और उनके परिवार की कब्रें देखने को यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि सामने ईसा खान की मस्जिद हमें दिखाई पड़ी है। तो चलिए अब हम आपको इसके अंदर लेकर चलते हैं और दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं बू हलीमा गेट के ठीक एंट्रेंस पर और आप देख सकते हैं कि एंट्री गेट के सामने ही आपको एक बोर्ड मिल जाएगा जिस पर आपको पूरा इस गेट के बारे में A to Z पूरा डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाती है, आप इसे पढ़ सकते हैं। और इसका जो मैपिंग है एक तरह से अर्बन सराय का जो किस तरह से इसका कंस्ट्रक्शन हुआ, कब से कब तक हुआ, वो सारा आपको डिटेल के साथ में यहाँ मैप आपको मिल जाता है, आप इसे पढ़ सकते हैं। और आप देख सकते हैं ये गुंबद नुमा चारों तरफ से आकृतियाँ यहाँ पर दिखती है। और अंदर की तरफ यदि चलते हैं तो यहाँ पर ग्राउंड टाइप से आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम आपको अंदर लेकर चलते हैं। में नजर आया है तो अभी हम इस स्ट्रक्चर के अंदर में चलेंगे और आपको दिखाएंगे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक शिलालेख मौजूद है जिस पर यह लिखा हुआ है कि इसकी ऊंचाई वगैरह जो यहाँ पर 16 मीटर ऊंचा पश्चिमी दरवाज़ा है। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं वेस्ट गेट के अंदर में और यहाँ पर हमें एक एग्जीबिशन देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको एग्जीबिशन के अंदर में लेकर आ गया हूँ और आप देख सकते हैं कि ये सामने ही इस एग्जीबिशन जो यहाँ पर किले बने हुए हैं, टोटल यहाँ पर किले मौजूद है, उन सब का मैप आप देख सकते हैं। पूरी डिटेल के साथ में आपको यह मैप मिल जाता है। और ठीक लेफ्ट साइड में यदि हम देखते हैं तो हमें बहुत सारी बुक का एक रैक यहाँ पर नज़र आता है जो कि दिल्ली के जितने भी मोस्ट हिस्टोरिकल पैलेस है उनका पूरा डिटेल के साथ में यहाँ पर सारी बुक्स मौजूद है। तो फ्रेंड्स अभी हम आ चुके हैं ईसा खान का जो मकबरा है उसके अंदर में जो वेस्ट गेट है, आप देख रहे हैं यहाँ पर कुछ अवशेष हैं जो कि ऐतिहासिक काल के जो कि खुदाई से मिले हैं। और यहाँ पर दर्शा लिखा हुआ है कि ईसा खान के मकबरे की खुदाई के दौरान प्राप्त अवशेष आप देख सकते हैं जो कि हिस्ट्री को बताते हैं, दर्शाते हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी हम आ चुके हैं हुमायूं के मकबरे के ठीक पास में और आप देख सकते हैं कि यहाँ का जो व्यू है वो काफ़ी ज़बरदस्त व्यू है। यहाँ आप आकर अपने फ्रेंड्स और अपनी फैमिली के साथ सेल्फी ले सकते हैं, फ़ोटो खींच सकते हैं, जो कि एक परफेक्ट फोटोग्राफी के लिए यहाँ पर पहले से आपको मिल जाता है। और अभी हम आपको इसके अंदर लेकर चलेंगे और आपको अंदर का नज़ारा पूरा दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप हुमायूं के मकबरे के अंदर एंटर करते हैं तो आपको इस टाइप का बड़ा सा गुम्बद यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं ये बड़ा सा गुम्बद। तो फ्रेंड्स, जैसे ही हम मकबरे के अंदर में प्रवेश करते हैं तो हमें यहाँ पर सबसे पहले हुमायूं की कब्र देखने को मिलती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ से थोड़ा आगे चलने पर ही हमें हुमायूं की कब्र के अलावा उसकी बेगम हमीदा बानो तथा बाद के सम्राट शाहजहाँ के ज्येष्ठ पुत्र दारा शिकोह की भी कब्र देखने को मिल जाती है। तो फ्रेंड्स, आप लोग अपनी फैमिली और अपने दोस्तों के साथ यहाँ पर आकर एक बार विजिट ज़रूर करें। तो आज की यह वीडियो हमारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। वंदे मातरम, जय हिंद।